साथियों, हाल ही में हमने O Level का third paper and that is Python language इसकी क्लास मैंने स्टार्ट की है। कुछ साथियों के पास कंप्यूटर नहीं है तो ऐसे में वो पाइथन प्रोग्राम्स की प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे थे। तो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ में एक ऐसी ही एप्लीकेशन जहाँ पे आप पाइथन प्रोग्राम्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं, उस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं और उसे आप कैसे यूज़ करेंगे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाऊंगा। बेसिकली जब मेरे पास स्टार्टिंग में कंप्यूटर नहीं था तो हमने अपने शुरुआती वीडियोस पाइथन के इसी एप्लीकेशन पर रिकॉर्ड किए हैं, अगर आपने हमारे ओल्ड वीडियोस देखे होंगे। तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको आना है प्ले स्टोर पे और यहाँ पर सर्च करना है पाइथन 3 और आपके सामने कई सारी एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगी। तो सिंपली आपको pydroid 3 IDE for Python 3 आपको ध्यान से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जिसका साइज 50 एम बी है और रेटिंग 4.4 है। तो सिंपली आपको इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। ये कुछ टाइम लेगा और आपके मोबाइल में जो ये एप्लीकेशन है ये इंस्टॉल हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। 9%, 14%, इस वीडियो को पॉज कर देते हैं। इंस्टॉल होने के बाद आपको सिंपली ओपन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही ये कुछ फाइल्स को इंस्टॉल करेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो जो यहाँ पर पाइथन है वो सही तरीके से इंस्टॉल हो चुकी है 100%। तो जो होम इंटरफेस है वो कुछ इस टाइप से आएगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट स्क्रिप्ट मोड में होता है। सिंपली अभी जो आप यहाँ पर टाइप करेंगे उसका फॉन्ट साइज काफ़ी छोटा है या फिर आपके लिए सही भी हो सकता है। तो अगर आपको इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ करना है तो इसके लिए आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है एंड मिलेगा ऑप्शन सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए एंड मिलेगा ऑप्शन अपीयरेंस का, इस पर क्लिक कर दीजिए और आप यहाँ से फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट साइज़ और जो एडिटर की थीम है उसको चेंज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ से फॉन्ट फैमिली कर ली है फॉर एग्जांपल मोनो स्पेस और और हमने फॉन्ट साइज़ कर दिया है 22 एंड जो एडिटर की थीम है वो हमने लाइट ही रखी है। देन इसके अलावा आप यहाँ पर जो आपका प्रोग्राम है वो आप टाइप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे अपना नाम प्रिंट करना है तो इसके लिए मेरे पास एक मेथड है एंड दैट इज़ प्रिंट. हमने प्रिंट मेथड के अंदर उस स्ट्रिंग को पास कर दिया है जिसे मुझे प्रिंट करना है। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है प्रिंट और उस डबल कोट्स के अंदर उस स्ट्रिंग को। एंड इस प्रोग्राम को रन करने के लिए आपको यहाँ पर एक मिलेगा बटन जिसको हम बोलते हैं प्ले बटन। तो आपको सिंपली इसी बटन पे क्लिक करना है और जो आपका प्रोग्राम है वो सक्सेसफुली रन हो जाएगा और आपके सामने जो आउटपुट है यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा।
सो गाइस, अगर आपको इस टर्मिनल का जो फॉन्ट साइज़ है या फिर इसका बैकग्राउंड है उसको चेंज करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड मिलेगा ऑप्शन टर्मिनल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए और मिलेगा ऑप्शन कलर्स का, इस पर क्लिक करके जो उसका बैकग्राउंड है वो आप चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि वाइट बैकग्राउंड में ब्लैक कलर का टेक्स्ट आए, तो मैं यहाँ पर ब्लैक टेक्स्ट ऑन वाइट इस पर क्लिक कर दूंगा। तो इस पर क्लिक करते ही जो हमारा टर्मिनल है उसका बैकग्राउंड वाइट और जो टेक्स्ट का कलर है वो ब्लैक हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसका फॉन्ट चेंज करना है तो सिंपली आप जाइए टर्मिनल सेटिंग में एंड यहाँ से फॉन्ट साइज पे क्लिक करके जो भी आपको साइज रखना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, बैक कर लीजिए और आप देखेंगे कि आपके सामने जो टर्मिनल का जो टेक्स्ट था उसका फॉन्ट चेंज हो चुका है। तो आप इस प्रकार से जो टर्मिनल की सेटिंग्स हैं उसको मैनेज कर सकते हैं। और मैंने आपको यहाँ पर एक छोटा सा प्रोग्राम भी करके दिखाया है। मैं आपको एक दो एग्जांपल और देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। फॉर एग्जांपल मुझे दो नंबर्स को आपस में ऐड करना है, इसका प्रोग्राम क्रिएट करना है। तो सिंपली मान लीजिए मेरे पास एक वेरिएबल है ए और इसमें मैंने असाइन कर दिया है फॉर एग्जांपल फाइव। गाइस, अगर आप लोग मोबाइल पे ही प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं ये आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग एक कीबोर्ड और एक ओटीजी केबल ले लीजिए, तो इससे जो आपकी टाइपिंग स्पीड है वो इंक्रीज़ हो जाएगी, यानी कि आपको ज़्यादा टाइम अपना वेस्ट नहीं करना पड़ेगा पाइथन प्रोग्राम्स को टाइप करने में, क्योंकि नॉर्मली मोबाइल से टाइप करने में दिक्कत होती है क्योंकि यहाँ पर आपके सिंबल्स भी यूज़ होते हैं। तो A equal five, B equal मैंने कर लिया है सेवन एंड इसके बाद एक वेरिएबल सम है एंड हमने इसके अंदर कर दिया है ए प्लस बी एंड इसके बाद हमने यहाँ से प्रिंट मेथड की हेल्प से सम को प्रिंट कर दिया है। तो आप मैंने इसको यहाँ से रन कराया तो आप देखिए यहाँ पर लिख के आ चुका है ट्वेल्व। तो आप इस प्रकार से जो प्रोग्राम से उसको रन कर सकते हैं। तो ये तो आपका था स्क्रिप्ट मोड। आपको यहाँ पर इंटरैक्टिव मोड भी मिलता है, तो इसके लिए आपको मिलेगा ऑप्शन इंटरप्रेटर, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने पाइथन प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिखा फाइव प्लस सेवन, मैंने एंटर किया है तो यहाँ पर लिख के आ चुका है ट्वेल्व। मेरे पास एक वेरिएबल ए है और इसके अंदर मान लीजिए है फोर फाइव सिक्स, ठीक है, हमने यहाँ से ए को प्रिंट करना है तो हमने यहाँ पर ए लिखा और एंटर किया तो यहाँ पर जो वैल्यू ए के अंदर थी वो प्रिंट हो चुकी है। तो आप यहाँ पर step by step interactive mode और स्क्रिप्ट मोड, जिसमें आप चाहें उसमें अपना प्रोग्राम लिख कर रन करा सकते हैं। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ सैंपल प्रोग्राम्स भी मिल जाते हैं, तो उसको ओपन करने के लिए आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड मिलेगा ऑप्शन सैम्पल्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज दिए गए हैं सैम्पल्स। फॉर एग्जांपल मुझे बेसिक्स प्रोग्राम चाहिए तो मैंने यहाँ पर बेसिक्स पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर कुछ प्रोग्राम्स हैं जैसे कि हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है तो आपको हेलो वर्ल्ड पे क्लिक कर दीजिए एंड मिलेगा ऑप्शन ओपन का, तो इस पर क्लिक करते ही आपके सामने जो प्रोग्राम था वो ओपन हो जाएगा जो कि आपको इस एप्लीकेशन के साथ में दिए गए हैं। इसके अलावा अगर आपके मोबाइल में पहले से ही कोई पाइथन प्रोग्राम है तो उसको ओपन करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कई सारे ऑप्शन आएंगे कि आपको नया प्रोग्राम क्रिएट करना है या फिर जो आपके पास प्रोग्राम है पाइथन का उसे ओपन करना है या इस फाइल को, इस प्रोग्राम को सेव करना है, सेव एज करना है, इसको क्लोज़ करना है। फॉर एग्जांपल मुझे इस प्रोग्राम को क्लोज़ करना है तो सिंपली इस पर क्लिक करने के बाद मैं क्लोज़ पे क्लिक कर दूंगा तो जो प्रोग्राम है, जो फाइल थी वो क्लोज़ हो जाएगी। अगर मेरे पास पहले से कोई पाइथन फाइल है उसे ओपन करना है तो सिंपली ओपन करने के बाद जिस भी लोकेशन पे आपकी वो फाइल मौजूद है उसको सेलेक्ट कर लीजिए तो जो प्रोग्राम है वो इस फाइल में, इस एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको कोई लाइब्रेरी फाइल इंस्टॉल करनी है तो सिंपली इस थ्री डॉट पे क्लिक कर दीजिए एंड मिलेगा ऑप्शन पिप, इस पर क्लिक कर दीजिए एंड जो भी लाइब्रेरी आपको इंस्टॉल करनी है आप यहाँ पे इसको टाइप कर दीजिए या फिर आप यहाँ पर क्विक इंस्टॉल इस पर क्लिक करके जो भी आपको लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है उस ऑप्शन, उस लाइब्रेरी के सामने जो मिला है ऑप्शन इंस्टॉल का उस पर क्लिक कर देंगे तो वो जो लाइब्रेरी है वो इंस्टॉल हो जाएगी। फॉर एग्जांपल मुझे पांडास इस लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना है तो मैं सिंपली यहाँ पर इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगा तो जो पांडास की लाइब्रेरी है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगी। तो आप इस प्रकार से जो पाइथन प्रोग्राम्स हैं उसकी प्रैक्टिस अपने मोबाइल में कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई डाउट रह गया है या फिर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप उसे कमेंट कर दीजिए तो मैं उसके रिगार्डिंग आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो। सो गाइस, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस आप मिस ना कर सकें। सो गाइस, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.